Hello everyone, welcome back to my channel. जैसे कि मैं अपने इस चैनल पर आपके साथ स्किन केयर और Hair care से रिलेटेड वीडियोस जो हैं वो शेयर करती हूँ। उसी तरह से आज मैं आपके साथ Hair care से रिलेटेड बहुत ही अमेजिंग रेमेडी शेयर करूँगी, जो आपके हेयर से रिलेटेड जितने भी इश्यूज हैं सभी को सॉल्व सॉल्व कर देगी। जैसे अगर आपको हेयर थिनिंग की प्रॉब्लम है तो आपके हेयर थिक हो जाएँगे। अगर गंजेपन का प्रॉब्लम क्रिएट हो गया है वो भी आपका फिनिश हो जाएगा। हेयर आपके रूट से ही ब्लैक होना शुरू हो जाएँगे। दूसरा, अगर आपकी Hair growth रुक गई है, आपके काफ़ी टाइम से बाल जो हैं वो नहीं बढ़ रहे तो वो बढ़ना स्टार्ट हो जाएँगे और हेयर फॉल हो रहा है तो इंस्टेंटली वो रुक जाएगा। इसमें मैंने ऐसे इंग्रेडिएंट लिए हैं जो आपकी सारी प्रॉब्लम का सोल्यूशन है। बहुत सारे लोगों के पास टाइम नहीं होता अलग-अलग तरह के पैक लगाने का, या मतलब ये है कि हर चीज़ के लिए अलग से कोई पैक लगाया जा रहा है, तो ये पैक एक ऐसा पैक है जो आपकी सारी प्रॉब्लम का सोल्यूशन है। तो वीडियो शुरू से लेके एंड तक जरूर देखिएगा ताकि आपको पता चल सके कि आपने पैक में इन इंग्रेडिएंट को कैसे यूज़ करना है, कैसे इस पैक को बनाना है और लगाना है, और तभी आप इसका बेनिफिट उठा पाओगे। और ज़्यादा देरी ना करते हुए मैं बताती हूँ कौन-कौन से इंग्रेडिएंट हैं जो आपने यूज़ करने हैं। बट उससे पहले अगर आपने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं करा है तो प्लीज़ उसे सब्सक्राइब कर लीजिएगा, नोटिफिकेशन बेल को भी प्रेस कर लीजिएगा ताकि आने वाले जो लेटेस्ट अपडेट्स हैं उनका नोटिफिकेशन आपको मिल सके। इस चैनल को चेकआउट करके ज़रूर देखिए, देखिए कि इसको सब्सक्राइब करना क्यों ज़रूरी है, क्योंकि इस पे बिल्कुल जेन्युइन जेन्युइन रेमेडी ही आपको मिलती है। तो सबसे पहले आपको लेने हैं दो इंग्रेडिएंट, methi dana और rice. methi dana से रिलेटेड मैं बहुत सारी वीडियोस अपने चैनल पे शेयर कर चुकी हूँ, नहीं देखी तो चैनल पे चेकआउट करके देख सकते हो। दूसरा है, ये methi dana आपके हेयर को प्रोटीन प्रोवाइड करता है। आपके हेयर स्ट्रैंड प्रोटीन से बने होते हैं। टाइम से अगर हम इनकी केयर कर लें, प्रोटीन को बूस्ट कर लें, तो आपके हेयर आपके साथ लंबे समय तक चलेंगे। तो एज के अकॉर्डिंग हमारा जो प्रोटीन है उसका जो प्रोडक्शन है वो कम हो जाता है, हमारे हेयर स्ट्रैंड जो हैं गिरना स्टार्ट हो जाते हैं। तो सबसे पहले आपने यहाँ पे क्या करना है कि आपने methi dana का एक चम्मच लेना है और एक ही चम्मच आपने rice का लेना है। rice आपके हेयर को बाउंस प्रोवाइड करता है, हेयर की लेंथ भी इंक्रीज़ करता है और आपके हेयर को स्ट्रेट करने की में भी बहुत हेल्प करता है, स्मूथ हो जाते हैं आपके हेयर। यहाँ पे दोनों जो इंग्रेडिएंट है उनका एक एक चम्मच लेना है। रात को आपने इन सीड्स को भिगो करके रख देना है। अच्छे से पहले वॉश कर लीजिएगा, फिर भिगोइएगा। मॉर्निंग में आपने जिस भीगे हुए पानी से ही आपने इस तरह से इसे ब्लेंड करना है कि आप इन दोनों इंग्रेडिएंट का एक्सट्रैक्ट अच्छे से ले सको। अच्छे से ब्लेंड करना है, थोड़ा सा लिक्विड फॉर्म में ही इस ब्लेंड को रखिएगा क्योंकि हम इसको स्टेन आउट करेंगे एक मलमल के कपड़े से, एक कॉटन के कपड़े से, जिसमें सारा एक्सट्रैक्ट जो है वो आपको मिल सके। आप स्ट्रेनर की हेल्प से अगर करोगे तो अच्छे से नहीं होगा, आप किसी पतले कॉटन के कपड़े की हेल्प से इसको पूरे स्ट्रेन पूरा स्ट्रेन कीजिएगा। लिक्विड मिल्क जैसा आपको थिक थिक सा पेस्ट टाइप आपको मिल जाएगा। उसको आपने अपना बेस मान के इन दोनों इंग्रेडिएंट का यूज़ करना है। अब आपने इसमें मुट्ठी भर कड़ी पत्ता धो करके और एक गुड़हल का फूल दोनों को मिक्स कर लेना है। आप यहाँ पे देखिए, जो गुड़हल का फूल है आपके हेयर को स्मूथ करता है, स्लिपरी बना देता है आपके हेयर को और आपके हेयर को मजबूती प्रोवाइड करने में, हेयर फॉलिकल्स को मजबूत बनाने में, जहाँ पे आपके हेयर अब दोबारा वापस नहीं आ रहे वहाँ पे नए हेयर लाने का भी काम करता है गुड़हल का फूल। और कड़ी पत्ता आपके hair growth को प्रमोट करता है। अगर आपके हेयर टाइम से पहले ग्रे हो रहे हैं तो उनको भी रिवर्स कर देता है। आपके हेयर में मेलानिन का जो प्रोडक्शन है वो बूस्ट हो जाता है कड़ी पत्ता के यूज़ से और आपके हेयर दोबारा से ब्लैक होना स्टार्ट हो जाते हैं। और ये एक तरफा काम नहीं करता, कड़ी पत्ता बहुत हेल्प करता है। आपका हेयर फॉल भी अगर हो रहा है तो वो भी इंस्टेंटली रुक जाता है। अगर इसका पैक लगाते हो या आप कड़ी पत्ता को कंज्यूम करते हो, तो मैं तो यहाँ पे ये कहूँगी कि कड़ी पत्ता को रूटीन बेसिस पे आप कंज्यूम भी करें ताकि इंटरनली हेल्थ आपकी अच्छी हो जाए। अब आपने ये मुट्ठी भर कड़ी पत्ता और एक गुड़हल का फूल उसमें आपने वॉश करके ऐड कर देना है। और जो लास्ट इंग्रेडिएंट है, अपनी हेयर लेंथ के अकॉर्डिंग बोल में दही ले लीजिए। ये सारे इंग्रेडिएंट आप आपस में मिक्स करके फिर दोबारा से ब्लेंड करना है इसको सारा, ताकि अच्छे से मिक्स हो जाएं ये सारे एक दूसरे में अच्छे से मिक्स हो जाएं, ये पैक अच्छे से बन जाए। फिर आपने अपने हेयर रूट से लेके टिप तक इस पैक को लगा लेना है, अच्छे से बन बनाना है। एक घंटे के लिए आपने छोड़ देना है। एक घंटे बाद किसी माइल्ड शैम्पू से अपने हेयर वॉश करने हैं। वीक में टू टाइम ज़रूर कीजिएगा। हेयर सॉफ्ट हो जाएंगे फर्स्ट एप्लीकेशन के बाद ही और आपका हेयर फॉल भी रुक जाएगा इससे और हेयर लेंथ भी अपनी बड़ी बढ़नी स्टार्ट हो जाएगी। विश्वास कीजिए और इस पैक को यूज़ कीजिएगा। कमेंट बॉक्स में मुझे लिख के बताइएगा कि आपको ये वीडियो कैसा लगा और इसका फीडबैक ज़रूर दीजिएगा और चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर कर दीजिएगा। Thank you.